दे लाइव टीवी सच सबसे आगे बार दंगे फसाद होते हैं मुसलिम भाईयों की जान चली जाती है अब जो ताजा घटना सामने आई वह आपने सब ने देखा कि कैसे तीन मुसल्मानों की बेरहमी से ट्रेन में हत्या कर दी गई अब इसके बाद मुसल्मानों ने हला बोल शुरू कर दिया है सरकों पर विरो प्रदर्शन इसलिए है कि बार-बार मुसल्मानों को प्रतारिश किया जाता है बार-बार किसी भी घटना में दंगे पसाद में मुसल्मानों की बेरहमी से हत्या हो रही है या फिर गवरक्षा के नाम पर भी तो हत्या ही होती है हर एक मुद्द्य इसमें शामिल है लेकिन जो सबसे बड़ा मुद्दा है वो यह है कि ट्रेन में एक कॉंस्टेबल कैसे तीन मुसल्मानों की बेरहमी से हत्या कर दी इसके साथ एससाथ एक एस्टी भाई भी थे उनकी भी हत्या कर दी गई एक पुलिस कर्मी भी इसमें शहीद हो गए और इसमें पाकिस्तान से कनेक् पड़ा है आज तक ने यहां बात कही है हाला कि वह खबर हम आपको आगे दिखा रहे हैं लेकिन इससे पहले जराहिस जनसेलाब को देखिए इस भीड को देखिए कितनी भारी संख्या में लोग सड़कों पर उत्रे हुए हैं मुसल्मानों के खिलाफ जुल्म बंद करो यह कर दिया जाता है ताबरतोर गती से उल्लों के घर गिराये जाने लगते हैं बुल्डोजर चलाया जाता है हर्जाना में भी बुल्डोजर चल रहा है क्योंकि नुह में हिंसा भरकी है इसके अलाबा अलग-अलग राज्यों में भी आप देखेंगे कि मदर से गिराये जाते कई जगह इदगाह मजार सब को धुस्त कर दिया जाता है और फिर गौरक्षा के नाम पर मुसल्मानों की बेरहमिर से पिटाई या फिर हथ्या तक कर दिया जाती है जिन्दा भी फूख दिया जाता है ये सारी घटनाएं हमारे देश में हो रही है और इसको लेकर चिंता अंतराष्ट्रिय मंच पर भी उठाई जाती है अब भारत में भी मुसल्मान जो अब तक खामोश बैठे थे इस उम्मीद में कि सरकार कभी न कभी इंसाफ को करेगी लेकिन जिस तरीके से मुसल्मानों का क कतले आम मचाया गया ट्रेन में तीन मुसल्मानों की हत्या हुई इसके अलावा भी और भी जगहों पर हर बार मुसल्मान शिकार होते हैं या फिर उनकी भावनाओं को आहत किया जाता है इन सब का एक गुबार है जो सडकों पर गुस्टे के रूप में प्रदरसन के रूप बद्ध करो हाला कि ट्रेन में जो घटना हुई है उसमें एक पुलिस वाला जिम्मेदार है लेकिन इसमें यह समाजिक और सियासी मुद्धा इसलिए बहुत जादा बन गया है क्योंकि इसके वीडियो के दहार पर बताया जा रहा है कि पाकिस्तान का कोई कनेक्शन है तो क् ही सवाल कर रहा है कि आखिर यह कैसे हुआ कैसे ट्रेन में भी तीन मुसल्मान ही मारे गए इस तरीके से बेरहमी से हत्या क्यों की जा रही है तमाम ऐसे सवाल एक साथ जब खड़े हुए हैं तो इस पर अस्दुद्धिन ओवेसी ने भी समर्थन किया है कि यहां आतंकी हिंदु आतंकी द्वारा तीन मुसलिम वह एक स्ट को ट्रेन में गोली मारकर जान ले लिया गया था अपने शहील भाईजों के लिए जैपूर में सड़क पर उत्रे लाखों मुसल्मान अब इसमें से यह जो कॉंस्टेबल था जिसमें गोली चलाई है वह आतंकी है उसका क बिचलित कर देने वाली घटना भेड में यात्रे सुरक्षित नहीं है जिन Shaun के ऊपर यात्रीयों के शुरक्षा की हिम्मेदारी है वही गोली चला रहा है। अपने सहयोगी को भी मार रहा है और आम यात्रियों पर भी जनादर फाइरिंग करते हुए सब की जान ले रहा है यहां बेहद ही खौफनाक मंजर है खौफनाक घटना है अब आएज तक की खबर पर इसमें क्या जानकारी दी गई है हेड्लाइन में आज तक ने लिखा है यह सब पाकिस्तान से ऑपरेट हैं ट्रेन में फाइरिंग का वीडियो वाइरल धमकाता दिखा आरोपी कॉंस्टेवल जिसने गोली चलाई है अब यहां कितना खौफनाक मंजर था और इसके उपर कैसी सनक सवार थी इसके पीछे कौन सा मास्टर माइंड था यह सब जाच का असत तक बबाल खड़ा हो गया है अरोपी हमराबर ने पाकिस्तान का नाम लिया है रेलवे से जुरे सुपरों ने बताया है कि घटना की ब्यापक जाच करने के लिए ADG RPF की अध्यक्षता में एक उच अस्तरिय समीती गठित की गई है यह पाकिस्तान से ओपरेटर है कैसे कह दिया गया अब इस वीडियो में ऐसी कौन सी खास बात है इन सारे बिंदूओं पर गहन जाच की जरुरत है अब इस वाइरल वीडियो में क्या कुछ बताया गया है यह वीडियो मारे पास तो प्लब्द नहीं है लेकिन यह जाच इस वीडियो का चल रहा है आज तक के खबर के मुताबिक जो जानकारी है जो आपने स्क्रिन पर देखिए कि इस घटना का एक वीडियो भी वारेल हो रहा है इस वीडियो में आरोपी हमलावर चेतन पीट करक हैं इस घटना के बाद ट्रेन को मीरा रोड रेलवे स्टेशन के पास रोक दिया गया ट्रेन में सहमे यात्रियों ने किसी तरह चेंग कीची थी इसके बाद रेलवे सुरक्षा बल का जबान चेतन सिंग हत्यार के साथ रेलवे ट्रैक पर भाग रहा था मीरा रोड रेलवे पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज किया गया है यहां मामला 31 जुलाई को घटित हुआ था और कैसे बिरहमी से हत्या की गई है जिसकी कितनी भी निंदा कर दी जाए वर्टसना कर दी जाए वो कम है क्योंकि हम मंजर ही बहत खौफनाक रहा होगा हर यात्रियों की सांस फूल ग पकड़ा और सारा मामला सामने आया अभी भी इस कॉंस्टेवल को लेकर सगन जाच की यरुवत है पता तो चले किसका कनेक्शन कहां से कहां तक फैला हुआ है इस मामले में अस्दुद्दिन ओवईसी ने भी प्रतिक्रिया दी थी उन्होंने क्या कहा था जिरा देखी आप अपने स्क्रिन पर इस घटना का वीडियो वायल होने के बाद मामले ने तूल पकर लिया ए आइम आइम के चीफ अस्दुद्दिन ओवईसी ने ट्वीट करते हुए कहा कि यहां एक आतंकी हमला है जिसमें विशेश रूप से मुसल्मानों को निशाना बनाया गया है यह ल मानत को सरकार समर्थन देगी क्या रिहा होने पर उन्हें माला पहनाई जाएगी यह एक सवाल है और इसमें क्योंकि बीजेपी वालों ने ऐसा कारणामा कर रखा है गुजरात में बिलकिस बानों के ग्याने दोश्क्रियों को जब रिहा किया गया तो लोगों को फूल माला पहनाया गया था मिठाई बांटे गये थे और वो भी बिलकिस बानों के साथ रेप करने वाले दरिंदे थे और इनकी समय पुर्व रिहाई हुए और फिर स्वागत जितना जोड़दार हुआ और बीजेपी के विधायकों ने इने संसकारी बताया ब्रहमन बताया तो फिर उस बक्त भी आलोचना हुई थी कि भारते जनतापाटे के सरकारें ऐसे रेपिष्टों को हत्यारों को सरन देती है सुरक्षा देती है तारीफ करती है तो क्या इस हत्यारे का भी वही अंजाम होगा बीजेपिटिकर देकर सुनावी मैदान में उतार दीगी क्या वैसे जिस वीडियो में तना ही आप सभी काम से जुरने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हुए दे लाइफ टीवी सच सबसे आगे